पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी ले वैब डाउनलोड करें दीदी क्या हो गया? क्या हुआ? तो यह से पूछ रहा जैसे तुछ पता ही नहीं है क्या हुआ? पहले तो श्रिया ने मेरा लेंगा चला दिया और अब यह सब घर नहीं जैसे श्रिया मैडम की रेजिमेंड होती है ना की ओडर करेगी और सब उसके वच्छे तुझे क्या काम दिया है? घर में पोचे लगाने का या बात्रूम साफ करने का यार दीदी आपना इकनम चिल करो और श्रिया का तो पता है नापू कभी भी उटके कुछ भी बोलती है आप टेंशन मत लो ना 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 देखना तो वो सबसे काम करवाएगी मैं बता रही हूँ पहले तो मम्मी ने बेटे बेटे करके बेटी को साइड लाइन रखा अब बेटों की बीवियां भी वही सेम काम कर रही है कौन साइड लाइन करना आपको? हम? मेरी अजीची जीजी को सब बहुत क्यार करते हैं हम्मी, पापा, भाइया, मैं, जीजे जीजे का तो तू नाम भी मतले कल अनवरसरी है और यह जनाब पता नहीं कहां का है पह मुझे मैसेज करके बोलते हैं कि मैं ना दोस्की यहाँ पढ़ाई कर रहा हूँ तो लेट होगा मुझे ना कोई भी नहीं चाहिए कोई भी नहीं कभी-कभी मन करते हैं मैं समयास लेके तो तू दूर चले जाओ ऐसा लगते हैं मेरी कोई लाइफ ही नहीं है तू दीदी अरे तुम जीजा भी एनवरसरी के दिन तो एक घंटा निकाली सकते हैं न प्लेट फोन क्यों नहीं ठा रहे हैं अरे उठा लो अरे यार क्या हुआ इतने परिशान क्यों लग रहे हो कुछ नहीं विस एक बात बताओ यह नया मोचा खड़ा करने ही क्या ज़रुती तुम्हें कि घर में सभी लोग काम करेंगे सही तो कहा मैंने वक्त के साथ सबको बदलना चाहिए न और अगर घर सबका उतना ही है तो सिर्फ मम्मी क्यों लगे रहे सबको मिलकर काम करना चाहिए और कल से यह होगा तुम भी रेडी रहना पक्का यह सच में करवाहिल होगी तुम मम्मी कभी ऐसा नहीं होने देगी यह तो होके रहेगा देखना तुम कॉन्फिडेंस सभी ते क्या सुबा सुबा अलाम लगा दिया आप ही के फाइदे के लिए है श्रया के उठने से पहले सारे काम करतेती हो नहीं तो वह आप सबको काम पे लगा देगी आप सूजए मैं सारे काम कर दूँगी तक कि किसी और को न करने पड़े को है को है को है श्रया क्या कर रहिए क्या हुआ कुछ नहीं ममी क्या हुआ क्या हुआ मुझे पता था आप ऐसी कोई हरकत करेंगी मैं सम्में काम ना बाटतू इसलिए आप खुच जल्दी उटके सारा काम खतम करना चाहती है ना तेरी स्मार्ट ममी पर सौरी मैं आपसे थोड़ी जाला स्मार्ट हूँ उठा दिया ना सबको तुमने तुम बेकार ही जिद कर दियुशे जो तुम चाहती हो नहीं होने वाला कोई भी काम करने के लिए नहीं मानेगा देखते हैं अरे तुम कब आए आने में लेट हो गया ना तो यहीं सोफे पे लेट गया था सोचा तुमको क्या डिस्टर्ब करूँ यहां पर पूरी फैमिली गैदिरिन क्या बात है? कोई नया मसला हो गया क्या? बिल्कुल नहीं इन फैक्ट आज तो घर का सबसे बड़ा मसला सॉल्व होने जा रहा है मम्मी सब उठी गये तो अभी बात कर लेते हैं एक मिंट एक मिंट क्या बात कर लेते हैं मतलब घर का काम घरवालों में डिस्ट्रिब्यूट हाँ हाँ मैंने एक लिस्ट बनाई है वैभव तुम सुबह की चाय और नाश्ता बनाऊगे माया भाबी आप घर की सफाय जाड़ो और पोचा करेंगी ओ हलो मैं ये सब नहीं करती रोहित भाईया आप घर का हिसाब किताब देखेंगे तो वही बात होगे ना बिल्ली से कह रही हो खीर की रखवाली करने के लिए नहीं मतलब रोहित को दे रही हो पैसो का हिसाब किताब समाल लें और पापा आपको इने तो रहने तो हाँ डोंट वारी मम्मी इनकी सहत को ध्यान में रखते हुए इने काम सौपाए पापा आप मंदिर की देख देख खरेंगे जीज़ा जी रोज की सबसी और बाजार से खिराना लाना आपकी जूटी और दिदी जब तक आप यहां है आप कोई भी काम में हेल्प कर सकती है बाकी सब काम तो हमारे में डिस्टिवीट कर दिया सासो मा अलीडे पैकेज बाटेंगी जा नहीं मम्मी दुकान संभालेगी श्रया तु जो बोलेगी मैं कर लूगी लेकिन बाकी सब कोई काम नहीं करने वाला ठीक है फिर आप मेंसे जिनको भी अपने काबिलियत पे शक है जो खुद को कमजोर समझता है जिसे लगता है उसे नहीं होगा बे फिकर होके हाथ उठाईए इस ओके हर किसी के बेस में सब कुछ नहीं होता मुझे आपत्ती है मैं काबिल मर्द नहीं हूँ लो ममी किसी ने भी हाथ में उठाया इसका मतलब है किसी को भी अपने अपनी जिम्मेदारियों से कोई अबजेक्शन नहीं है ठीक है फिर आज से सब अपने अपने डिपार्टमेंट समभालेंगे अभी सब जाके आराम कर लीजे सुबह होने के लिए तो बहुत टाइम है ओल दे बेस्ट ममी अब आप भी जाके चैन से सो जाईए माँ आज आप खुद ही आ गई? मेरे बिना बुलाए आज तुम उचे आना ही था सविता ये जानने के लिए कि तुमें श्रिया का उत्यश्य समझ में आया भी या नहीं पूरे घर की रेल बनाना क्या उत्देश होता है आद्मियों से काम करा रही है इसका मतलब तुम श्रिया को समझ ही नहीं पई उसने घर की सभी सदस्यों को बड़े चतुराई से कारे दिये चतुर तो वो है मुझे तो घर से बाहर करती है तुम्हें घर से बाहर नहीं भीजा तुम्हें दुकान संभालने के लेती तुम्हें चत्वराण के लेती आके लेती है